हमारा लेक्चर है फर्स्ट ऑफ अगस्त 2020 का। सॉरी दो दिन लेक्चर्स ना देने के चक्कर में एक्चुअली फैमिली में भी कुछ इश्यूज आ रहे हैं। देखिए कोविड नाइन्टीन को सीरियसली लोग नहीं ले रहे, ना लेने से प्रॉब्लम्स होंगी। आ, कई सारे ऐसे लोग हैं जो हमारे रिलेशन में इवन नोन और बहुत क्लोज लोगों को भी कोविड नाइन्टीन हो गया है। फैमिली में भी डिजीज़ेस कम नहीं होती, तो कुछ घर पे रहने का मतलब ही है फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड ऑल को भी देखना। देखिए कुछ काम होते हैं जिसके चक्कर में लेक्चर थोड़ा डिलेड और कभी कभार नहीं आ पाता। तो देखिए घर पे रहना है, सुरक्षित रहना है, तो आप लोगों को एक चीज़ ज़रूर ध्यान रखनी है कि कोविड नाइन्टीन को लाइटली ना लें। प्लीज़ इससे अपने आप को प्रोटेक्ट रखें ताकि आप हैप्पी रहें और मेंटली रिलैक्स रहें। तो इस चीज़ को बेसिकली ज़रूर ध्यान रखिएगा। आइए आज फर्स्ट ऑफ अगस्त का न्यूज़ एनालिसिस सेक्शन स्टार्ट करते हैं। वायरल ट्रैकर पे 55,100 पेशेंट्स कल के कल मिले हैं। आज हमारी टैली अप्रॉक्स सत्रह लाख के आसपास जा चुकी है वर्ल्ड में। थर्ड हाईएस्ट नंबर पे केसेस हमारे पास हैं वर्ल्ड में। अगर ऐसे ही कंडीशन बनी रही तो चीज़ें बढ़ेंगी। दो तीन स्टेट्स हैं तमिलनाडु और दिल्ली जहाँ पे डिक्लाइन हो रही हैं डेथ्स और चीज़ें कंट्रोल में आने की कोशिश है। दिल्ली फिर भी बेहतर है, पर बाकी स्टेट्स की बात करें तो कंडीशन बिगड़ती जा रही है। लेफ्टिनेंट गवर्नर लेफ्टिनेंट गवर्नर जो हैं उन्होंने एक दिल्ली में जो फैसला लिया है, अनिल बैजाल साहब ने, दिल्ली गवर्नमेंट कह रही थी कि वो होटल और वीकली मार्केट खोलेगी। कुछ लोग वीकली मार्केट नहीं पता हो तो जैसे आपके यहाँ कोई स्पेशल बाज़ार लगती होगी सोमवार, मंगल, बुध, बृहस्पति किसी भी दिन, वैसे दिल्ली में भी बहुत सारी वीकली मार्केट्स थी जहाँ पर छोटे मोटे वेंडर्स अपना काम करते थे, लाइवलीहुड चलाते थे और एक अफोर्डेबल प्राइस पे चीज़ें मिलती थी। बट जाहिर सी बात है वीकली मार्केट ओवर क्राउडेड होती है जो कहीं ना कहीं इन्फेक्शन बढ़ा सकती है, तो इसलिए इसको बंद करने की बात की गई जो कहीं ना कहीं पॉजिटिवली सही है। तो इस पर फिर से डिस्प्यूट आ गया। देखिए लेफ्टिनेंट गवर्नर और दिल्ली में बहुत ज़्यादा डिस्प्यूट चल रहे हैं, तो इससे स्पेशल आर्टिकल्स जो हैं कॉन्स्टिट्यूशन के वो ज़रूर पढ़िएगा, आपके काम आएंगे। कोर सेक्टर्स जो हैं जाहिर सी बात है उनकी कंडीशन बहुत बुरी चल रही है। अगर आप देखें आज की डेट में तो निगेटिव जोन में आ गए हैं, बहुत बुरी कंडीशन में है। जाहिर सी बात है लॉकडाउन एंड ऑल, उसके बाद मानसून आ गया, तो इन सब से चीज़ें प्रॉब्लम हुई हैं। बट हाँ ग्रोथ जो हुआ है फर्टिलाइज़र सेक्टर्स को बहुत ज़्यादा मिला है, फर्टिलाइज़र्स में फ़ायदा है, बाकी चीज़ों में प्रॉब्लम है। तो देखिए इंडस्ट्रीज़ को धीरे धीरे बढ़ाया जाएगा, एक दिन में चीज़ें नहीं हो सकती। इसके बाद साजिद लोन है, ये जो हैं ये पीपल कॉन्फ्रेंस के लीडर हैं, इनको 360 दिन के डिटेंशन के बाद जे एंड के में फ्री किया गया। ऑलमोस्ट सारे लीडर्स वहाँ फ्री कर दिए गए हैं। बट अभी भी P S A public safety act के थ्रू अभी भी महबूबा मुफ्ती को नहीं किया गया, उनका डिटेंशन तीन महीने और बढ़ा दिया गया।
अप्रॉक्स नवंबर तक उनका डिटेंशन बेटा ऐसे ही चलता रहेगा। इसके बाद कुछ लोगों पर यूएपीए लगा हुआ था, अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट जिसे आप बोलते हैं, ये लगा हुआ था, तो इन्हें IAS के सस्पेक्ट्स माना जाता है। बट जब ट्रायल कोर्ट में गए, इंडियन इन्वेस्टिगेशन एजेंसी से कहा गया कि आपके पास इतने प्रूफ्स नहीं हैं, तो पहले प्रूफ्स लाइए वरना इनके ये ऑफेंसेस ड्रॉप किए जाएंगे। केंद्रीय विद्यालय के साथ सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये आ रही है कि मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन जो एजुकेशन ये देते हैं, ये 25 लैंग्वेज फॉरेन कंट्री लैंग्वेज में भी देते हैं, 25 फॉरेन कंट्री की लैंग्वेज हैं और बाकी लोकल लैंग्वेज में देते हैं। तो गवर्नमेंट कह रही है कि इनको रीजनल लैंग्वेज में पढ़ाना चाहिए, तो रीजनल लैंग्वेज में पढ़ाना थोड़ा बहुत बड़ा इशू हो जाएगा और ये नहीं कर सकते। दूसरा मोड ऑफ जो एजुकेशन है उसको भी चीज़ों को बदलने की ज़रूरत है, वो करना बड़ा मुश्किल हो रहा है। तो केंद्रीय विद्यालय कह रही है कि ये चीज़ वो नहीं करना चाहती। इसके बाद इंडियन फैटेलिटी रेट जो है वो वर्ल्ड में लोएस्ट है, एक बहुत बड़ी चीज़ है। कोविड नाइन्टीन के केसेस में ये रेट लोवेस्ट होने से हमारा फ़ायदा भी है, नुकसान कोई है नहीं। 24 घंटे में चीज़ें थोड़ी कम हुई हैं, तो केसेस जो हैं वो आप देखेंगे 7 लाख के आसपास टेस्टेड किए जा रहे हैं। टेस्ट में अगर पचपन छप्पन हज़ार केसेस निकल रहे हैं तो टेस्टिंग बढ़ाने से फ़ायदा हो रहा है। तो हेल्थ मिनिस्ट्री काम पॉजिटिव डायरेक्शन में कर रही है। एक और बीट हमारे से चले गए, सिलहट में एक एयरपोर्ट बनना था जिसमें हमारी लार्सन एंड टर्बो भी गई थी, बट ये केस फाइनली हमें नहीं मिला। ये बीजिंग अर्बन कंस्ट्रक्शन ग्रुप को मिला है। इसमें बांग्लादेश का कहना है कि भाई हमने ये इसलिए उन्हें दिया क्योंकि वो प्रॉपर अफोर्डेबल है और उनकी कंडीशन अच्छी थी। इन चीज़ों को हम ईजिली टैकल कर सकते हैं, वहाँ के प्राइस भी अच्छे हैं, टेक्नोलॉजिकली सुपर सुपीरियर हैं। लार्सन एंड टर्बो इसमें आगे डिसीजंस नहीं ले पाए। इसके बाद बेटा लास्ट है यूके से अभी एक्स्ट्राडिशन ट्रीटी हमारी साइन नहीं है। आईडीबीआई फ्रॉड केस में विजय माल्या बहुत दिनों से हमारे यहाँ फ़रार हैं, तो अभी यूके से इनके बारे में कोई बात नहीं की गई है। अगर इनको लाना है तो यूके से रिलेशन अच्छे हों तो हम चीज़ें कर पाएंगे, तो अभी इनके बारे में कोई बात नहीं की गई है, बट हम पूरा एफर्ट्स लगा रहे हैं कि फ्यूचर में इन्हें हम लेके आ पाएँ। आइए एडिटोरियल सेक्शन में चलते हैं। देखिए एडिटोरियल सेक्शन अगर आप पढ़ेंगे आज का, तो एडिटोरियल सेक्शन में बहुत पॉजिटिव केसेस भी दिए हैं, बहुत पॉजिटिव चीज़ें भी आपके सामने हैं। पहला जो आपका ये है, ये आपका अनलॉक 3 के बारे में बात है कि न्यू नॉर्मल ओपनिंग के भी कोशिश हम कर रहे हैं। धीरे धीरे अगर ये चीज़ सक्सेसफुल होती है तो पूरा इंडिया अगले महीने से खोल दिया जाएगा। वेट करते हैं कि पूरा इंडिया खोला जाए, उम्मीद है जल्दी एजुकेशन एंड ऑल सब खुलेगा। उस पर है एडिटोरियल, आप सेल्फ do में कर सकते हैं। एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट रिपोर्ट पर है, बहुत इंपॉर्टेंट एडिटोरियल है, आज हम पढ़ेंगे। कोविड नाइन्टीन में मेट्रोपॉलिटन की जो वीक्स हमें दिखी हैं इनके बारे में क्या कंडीशन है, इन्हें हम कैसे टैकल करेंगे, इसके बारे में एडिटोरियल है, हम मस्ट गो पढ़ेंगे ज़रूर इसे भी।
अफगानिस्तान और तालिबान की जो बात चल रही है उस पर है। इस एडिटोरियल को हमें समझना इंडियन इंपॉर्टेंस के लिए भी। यह असम फ्लड के बारे में है, ये आपका सेल्फ डू है, इसे आप कर सकते हैं। तो आइए अब आगे इसको पढ़ते हैं, चीज़ें समझते हैं और करते हैं। देखिए पहला एडिटोरियल जो हमारा है ये आ, है diluting the environment impact assessment. इसमें बेटा आजकल एक है फ्राइडे फॉर फ्यूचर, एक है एनवायरमेंटलिस्ट यंग कैंपेनियर है, इन्होंने स्टार्ट किया है। तो Friday for future India F F F में अभी इनको डाल दिया गया था यू ए पी ए के अंडर, इसलिए क्योंकि इन्होंने बहुत सारे मेल्स किए थे एनवायरनमेंट मिनिस्टर को, तो इनके इसके अंदर डाला गया था। बाद में प्रोटेस्ट कर रहे थे कि एनवायरनमेंट को चीज़ें सही करनी है, एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट जो अभी होता है इसको एग्जिस्टिंग मॉडल सही नहीं है, इसको रिप्लेस करना चाहिए। जब ये चीज़ें गई तो बहुत सारी इन्हें नोटिस दी गई कि आप सॉवरेंटी ऑफ इंडिया को खतरा देने पर, बाद में इन्हें लगा कि नहीं ये क्लैरिकल एरर है, ये नहीं होना चाहिए। बट इससे क्या हुआ, एफ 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 जो है वो इन नाइन और न्यूज़ में आ गया। अब देखिए एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट रिपोर्ट क्या होती है। एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट रिपोर्ट की अगर आप बात करेंगे तो ई आई ए जो होती है एनवायरनमेंट असेसमेंट रिपोर्ट, तो इसमें क्या होता है कि जैसे एनवायरनमेंट में क्या इफेक्ट पड़ेगा किसी चीज़ को करने से। जैसे आप कोई भी कोर इंडस्ट्री ऑन करते हैं तो उसका इम्पैक्ट क्या पड़ता है किसी चीज़ पे, इसके बारे में इसमें बात की गई है। जैसे आप कोई माइनिंग कर रहे हैं, थर्मल पावर प्रोजेक्ट लगा रहे हैं, प्लांटिंग कर रहे हैं, एयरपोर्ट बना रहे हैं, एटॉमिक एनर्जी बना रहे हैं, अदर कंस्ट्रक्शन वर्क कर रहे हैं, तो इसमें एनवायरनमेंट पे क्या इम्पैक्ट पड़ेगा, क्या एनवायरनमेंट सही रहेगा, इस पर है। तो इसके लिए कई सारे प्रोजेक्ट बने। 1994 में सिक्सटी से इसकी बात चल रही थी, 1994 में पहला एनवायरनमेंट असेसमेंट एक्ट आया प्रोटेक्शन के लिए, जो 1996 में आया, 1986 में आया। तो ये क्या था, mining, thermal power plant, ports, airport, atomic energy की बात करता था। इसके बाद धीरे धीरे हम आगे बढ़े तो 1994 में चीज़ें हुई, बट ये स्पीडी जो ग्रोथ था उसको रोकता था 1994 का। इसके बाद फिर हमने 2006 में नया एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट लाए, जो कहीं ना कहीं स्टेट और सेंट्रल दोनों को सपोर्ट कर रहा था। बट इससे रैपिडली तो हो गई, पर एनवायरनमेंट में अभी भी प्रोटेक्शन नहीं हो पा रहा, अभी भी कई सारे लूप होल्स थे। तो अब जाहिर सी बात है फिर से कोशिश की जाए कि इसको दोबारा सही किया जाए, एक नया मॉडल लाया जाए जिसमें इन चीज़ों को सही की जाए। और देखिए अगर आपको हेल्थ अपनी सही रखनी है, कोविड नाइन्टीन के टाइम पे हमने देखा कि एनवायरनमेंट असेसमेंट को कितना हमने वायलेट किया माइनिंग एंड ऑल के लिए, एनवायरनमेंट के अगेंस्ट कई सारे सैंक्शंस दे दिए गए थे। तो एक सीरियस कंसर्न है, तो एफ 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 आप ज़रूर याद रख लीजिएगा, बहुत ज़रूरी है। रिसेंट नॉर्म्स इसमें बनने हैं, रिसेंट ट्रेडिंग इसकी करनी बहुत ज़रूरी है, और ये चीज़ें जब तक हम करेंगे नहीं हमारा लॉस होगा, तो हमें इसके बारे में बहुत अच्छे से सोचना ज़रूरी है। आइए वॉर्स एंड टॉक्स के बारे में बात करते हैं, इस चीज़ को भी समझना हमारे लिए ज़रूरी है। तालिबानी सीज़ फायर जो चल रहा है इसके बारे में इसमें बात की गई है। देखिए जब आप इसको पढ़ेंगे और समझेंगे तो आपको कुछ बेसिक चीज़ें इसमें पता चल जाएंगी। जैसे तालिबान जो है अफगानिस्तान का एक छोटा सा प्लेस नहीं है। अफगानिस्तान जो है दो भाग में बटा हुआ है। तालिबान एक पैरेलल गवर्नमेंट चलाती है 51% पॉपुलेशन पे और 49% पॉपुलेशन पे बाकी चीज़ों का रोल प्ले होता है। तो एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल हमें देती हैं दोनों साइड्स, तो इसको भी आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं। ये दोनों चीज़ें अगर हमारे लिए राइट डायरेक्शन में चलेंगी तो चलेंगी। अभी ईद उल फितर जिसे आप बकरीद बोलते हैं वो है, तो 3 दिन की सीज़ फायर वहाँ पे लगी है। एक पॉजिटिव डायरेक्शन आया है। गवर्नमेंट का कहना है कि इस पॉजिटिव डायरेक्शन में हम चीज़ें बहुत अच्छी कर सकते हैं, बहुत पॉजिटिव कर सकते हैं और बहुत राइट डायरेक्शन में ले जा सकते हैं। तो हमें इसे समझना है कि रमज़ान के टाइम पर भी पिछली बार सीज़ फायर हुआ था, उसके बाद इसे कंटिन्यू नहीं करना चाहते थे। देखिए अफगानिस्तान में सेटलमेंट के लिए तालिबान बहुत ज़रूरी है। अभी पाकिस्तान के सपोर्ट से, अ, यूएस ने एक, अ, डील की थी पहले, जिसमें तालिबान सपोर्ट करना चाहता था, पीस लाना चाहता था। इसके बाद अभी अफगानिस्तान की गवर्नमेंट के साथ भी इनकी बात चल रही थी, बट गिलानी साहब के साथ कुछ प्रॉब्लम हुई क्योंकि इनकी डिमांड थी कि ये इन प्रिजनर्स को छोड़ दें, पर बाद में इन्होंने प्रिजनर्स को छोड़ने को कहा, तो सीज़ फायर की फ्यूचर टॉक्स होनी है। देखिए बहुत सारे एग्रीमेंट्स हैं। एक रीज़न है कि यूएस और तालिबान ने जब एक ट्रीटी यूएस और तालिबान ने जब एक ट्रीटी फरवरी में साइन की थी, जो हमारे सामने लिखी है, इस ट्रीटी के बाद एक बहुत बड़ी चीज़ ये आई थी कि ये जब ये ट्रीटी साइन हो गई थी उसके बाद गवर्नमेंट ने, गवर्नमेंट की इस ट्रीटी के साइन होने के बाद भी 3560 गवर्नमेंट ट्रूप्स और 775 सिविलियन जो हैं वो मार दिए गए। तो ये कन्फ्लिक्ट की ट्रीटी जो थी डील साइन नहीं, साइन होने के बाद ये चीज़ें हुई, तो गवर्नमेंट का मैटर और वर्स होता जा रहा है। इसके बाद एक रिज़ल्ट हुआ, जब मंथ में इलेक्शन हो रहे थे तो उस टाइम पे बहुत बुरी हालत हुई, तो एक पैरेलल एडमिनिस्ट्रेशन अब्दुल्ला अब्दुल्ला ने बना लिया। बाद में अब्दुल्ला अब्दुल्ला को नेशनल रिकन्सलाइजेशन की टॉक्स में जोड़ दिया गया और वही इसको अहेड कर रहे हैं। तालिबान का अपर हैंड चल रहा है हर फैक्टर में, जाहिर सी बात है। आज तालिबान को कंट्रोल करने के लिए देखिए इंडिया के लिए इंपॉर्टेंट है, अगर अफगानिस्तान में पीस इस्टेब्लिश हो जाती है तो कहीं ना कहीं टेररिस्ट एक्टिविटीज़ कम होंगी, पाकिस्तान जो तालिबान को सपोर्ट कर रहा है उसमें थोड़ा लूप होल मिलेगा। तो ये सारे फ़ायदे हैं कहीं ना कहीं इंडियन गवर्नमेंट के लिए भी। तो इन चीज़ों के बारे में हमें जेन्युइनली सोचना चाहिए और समझना चाहिए, इसके बिना फ़ायदा नहीं होगा। तो अफगानिस्तान की टॉक्स पॉजिटिव जाएं। देखिए इस बार क्या हुआ है कि इंडिया को इन चीज़ों से दूर रखा गया, इंडिया को इसमें मर्ज नहीं किया गया, इंडिया इनका साथ नहीं दे रहे, इन्हें अपने काम खुद ही करने हैं। इंडिया को साथ ना रखने का कोई ना कोई इंटरनेशनल रिलेशन भी हो सकता है, पर इंडिया इस बार इनके काम में नहीं लगी। द कोविड नाइन्टीन क्राइसिस और मेट्रोपॉलिटन बैटल बहुत इंपॉर्टेंट है। जब अभी हमने कोविड नाइन्टीन का केस देखा तो जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ थी, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, बेंगलोर, हैदराबाद, इनकी कंडीशन बहुत बुरी थी, यहाँ पे केसेस बहुत वर्सन थे। नो गवर्नमेंट आर्किटेक्चर की अगर बात करें तो देखिए यहाँ पे हेल्थ केयर सेक्टर बहुत बुरा है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो पब्लिक हेल्थ केयर में अभी जीडीपी का जो है सिर्फ हम 1.28% खर्च करते हैं, बहुत कम है। वर्ल्ड बैंक के अकॉर्डिंग इंडिया में जो एक्सपेंडिचर हेल्थ का है 62.4% 2017 में होना चाहिए था, जो वर्ल्ड एवरेज का 18.2 है। एडिशनली मैन पावर की बात करें तो इंडिया में डॉक्टर पर पॉपुलेशन जो है वो चौदह सौ सत्तावन पर एक है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन कहता है एक हज़ार पर एक डॉक्टर होना चाहिए। 74 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट के बाद भी चीज़ें अभी भी सही नहीं हो पाई हमारे यहाँ। इसके बाद जो इंटीग्रेटेड स्पेशल प्लानिंग है, कॉन्स्टिट्यूशन मैंडेट्स करता है मेट्रोपॉलिटन प्लानिंग कमेटीज़ को जो इसके लिए काम करें, ये भी प्रॉपरली काम नहीं कर पाती हमारे यहाँ। इसके बाद अगर आप आगे चलेंगे तो आप देखेंगे, देखिए किसी भी प्लेस के लिए अगर आपको काम करना है तो आपको बहुत सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। कोविड नाइन्टीन ने हमें बहुत सारी चीज़ें दिखाई। पुअर हाउसिंग है, सैनिटेशन की प्रॉब्लम है, मीनिंगफुल सोसाइटी सिक्योरिटी नहीं है हमारे यहाँ, अर्बन पुअर कंडीशन है और प्लानिंग की बहुत सारी कमी है, सर्विसेज हमारे यहाँ अच्छी नहीं है, तो अपॉर्चुनिटीज़ का वीक है। तो ये सारी चीज़ें बहुत बड़ी प्रॉब्लम हमारे क्रिएट करती हैं। और वीक म्यूनसिपल कैपेबिलिटीज़ कैपेसिटीज़ जो इंडिया में हैं, मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ की वीक कैपेसिटीज़ जो हैं वो भी हमारे लिए एक प्रॉब्लम है। बेंगलोर में एवरेज परसेंटेज ओन रेवेन्यू का 47.9% है, चेन्नई में 30.5% है, मुंबई में तो स्टाफिंग का जो परसेंटेज है उसको भी आप देखेंगे तो बहुत प्रॉब्लम है। इसके बाद ए एस आई सी एस ने मुंबई को कहा है कि यहाँ पर पर लाख पॉपुलेशन ऑफिसर्स बहुत हैं, 938 ऑफिसर्स पर लाख हैं, बट अगर ग्लोबली देखेंगे तो बहुत लो है। जोहान्सबर्ग में 2922 ऑफिसर्स पर लाख हैं, न्यूयॉर्क में 5446 ऑफिसर्स हैं। तो कोविड नाइन्टीन के टाइम पर हमने देखा हमारा infrastructure, services, officers, managing disaster, ये सब बहुत बुरा है। इसके बाद टोक्यो को अगर आप देखें, टोक्यो मेट्रोपॉलिटन गवर्नमेंट और रिसेंट एक्सपेरिमेंटल मॉडल्स आप अदर यूनाइटेड किंगडम वगैरह के देखें तो यहाँ से हम चीज़ों को ले सकते हैं, चीज़ें कर सकते हैं। कोविड नाइन्टीन का चैलेंज जो है, इन्होंने फ्यूचर को थ्रेट्स दिया है, climate change, natural disease, disaster, ETC जो है ये भी फ्यूचर में वर्ल्ड का इंडियन कंट्रीज़ पे, सिटीज़ पे पड़ेगा, ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। नीड फॉर अथॉरिटी है, वीक मेयर हमारे यहाँ है, 10 मिलियन पॉपुलेशन पे डायरेक्टली इलेक्टेड मेयर होते हैं। मुंबई में इकलौता है जो 2.5 ईयर्स है, बाकी जगह वन वन ईयर के मेयर होते हैं। तो मेयर्स को पूरी डिसीजन मेकिंग नहीं दी जाती। Planning, housing, water, environment, fire emergency, ये सारी सर्विसेज इनके लिए होनी चाहिए। यहाँ पर स्टेट गवर्नमेंट मैक्सिमम चीज़ें देखती है, स्टेट गवर्नमेंट सारी चीज़ें एक साथ नहीं देख सकती, तो ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी, सिटीजन पार्टिसिपेशन, इन सब चीज़ों को हमें बढ़ाना चाहिए। मेट्रोपॉलिटन जो हैं उनका फंक्शनल जो है, इनको भी सभाज, इन सब के बारे में भी हम कुछ नहीं सोचते, इन्हें हमें करना चाहिए। कायदे से अगर देखा जाए तो हमें चीज़ें सही करने के लिए इनकी चीज़ों को बढ़ाना चाहिए, मेयर का टेन्योर बढ़ा देना चाहिए, टाउन्स की जो प्रॉब्लम्स हैं इनको हमें ध्यान देना चाहिए।
तो अब जाहिर सी बात है hinterlands forty percent of Indian GDP जो है ये जो है 1925 तक और 69 मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ होंगी यहाँ पर। तो जाहिर सी बात है कंडीशन हमारे यहाँ और अच्छी होने की जगह सुधरनी है, तो मेडिकल फैसिलिटीज़ को हमें इम्प्रूव करना पड़ेगा। स्मॉल टाउन्स पे भी हमें ध्यान देना पड़ेगा क्योंकि जाहिर सी बात है वो भी धीरे धीरे बढ़ रहे हैं, बहुत सारा एनवायरनमेंट हमारे यहाँ, बहुत सारे एम्प्लॉयमेंट के रोल्स वो प्ले करते हैं। सेंट्रल स्टेट गवर्नमेंट को एक साथ एफर्ट्स डालने चाहिए कि मेट्रोपॉलिटन गवर्नेंस प्रॉपरली काम कर पाए। पहला स्टेप हमने बोला जैसे फाइव ईयर टेन्योर देना चाहिए, डिसेंट्रलाइज करना चाहिए वार्ड लेवल गवर्नेंस को। ये जो है वार्ड लेवल गवर्नेंस, इसको अगर डिसेंट्रलाइज नहीं करेंगे तो हमें लॉस होगा। तो पहला स्टेप ये है, दूसरा ये है, दूसरा इंटर एजेंसी कोऑर्डिनेशन एंकर्ड होनी चाहिए गवर्नमेंट और सिटीज़ के साथ। इंडिया को करंट जो सिचुएशन है पेंडेमिक के, इसके बारे को सोचकर हमारी गवर्नमेंट और गवर्निंग बॉडीज़ को सुधारने का टाइम आ चुका है। तो हम इस पर टाइम वेस्ट ना करें, इनको इम्प्रूव करें, तभी हमारा फ़ायदा होगा। इस चीज़ को हमें ध्यान रखना चाहिए। मेंस राइटिंग के क्वेश्चन की बात करेंगे तो जाहिर सी बात है मैंने आपको इसी से रिलेटेड दिया है कि आज जो हमारा मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ की कंडीशन है उनकी गवर्निंग को हम कैसे सही कर सकते हैं, क्या कंडीशन इसके लिए बन सकती है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन है। ढाई सौ वर्ड का आपको लिखना है। India needs home ground solution suited in the context of political context, its context and the political realities while imbibing lessons on institutional design from the global example for comprehensive and integrated urban planning. जाहिर सी बात है इंडिया में जो प्लानिंग हुई इंडिया को ध्यान में रखते हुए बनेगी, इंडिया का कल्चरल हेरिटेज और लोगों की सोच और यहाँ की पॉपुलेशन एनवायरनमेंट सबको समझते हुए बनना है। टोक्यो का मॉडल या ऑस्ट्रेलिया का मॉडल इंडिया में वर्क करेगा नहीं करेगा ये तो डिपेंड करता है उस टाइम की वर्किंग पे। तो इन चीज़ों को करना है, कैसे करना है, इस पर आंसर लिखने की कोशिश करिए। 250 वर्ड्स का आंसर आपको लिखना है, कोशिश करिएगा। आज का लेक्चर इतना ही बेटा। God bless you all, take care. अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए। अगर आपको कोई भी इशू आता है तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। डिसलाइक करने के बाद कारण जरूर बताइए आप क्या चाहते हैं, क्या इश्यूज हैं, ताकि हम उसे इम्प्रूव करें। होपफुली आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। Take care, bye bye.